Welcome on my YouTube channel guys, मेरा नाम कुलदीप दीक्षित है और आप देख रहे हैं PingMeIndia। तो अभी जस्ट हमने recent Dell data domain and network की सीरीज को ख़त्म किया हुआ है। तो आज हम नए वीडियो के साथ हैं और वीडियो है Dell Tape Library M L three M L one thousand full configuration with firmware updating. तो पहले तो ये जान लेते हैं कि एम एल थ्री है क्या और ये Tapelibrary होती क्या है। Tape library tape library basically हमारा सेकेंडरी Storage हम इसको कह सकते हैं। ओके, होता क्या है जब भी हम किसी आ, हम यहाँ बैकअप की बात कर रहे हैं क्योंकि हमने अभी बैकअप की सीरीज ख़त्म की है तो हम उसी की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, जैसे हमारे पास कोई सॉफ्टवेयर है, कॉमवॉल्ट हो गया, ठीक है, कॉमवॉल्ट हो गया, वेरिटास हो गया, बीम बैकअप हो गया, Networker हो गया, कोई भी हमारे पास सॉफ्टवेयर है तो हम उसमें क्या करते हैं, वहाँ से डेटा, मतलब हमने सोर्स उठाया और डेस्टिनेशन पे रख दिया। डेस्टिनेशन हमारा क्या होता है, सैन Storage हो गया, सैन है या नेस है, जो भी आपका Storage है, ठीक है। तो उसकी कैपेसिटी होती है कि भाई ये बीस टी बी तक ही डेटा अपने पास स्टोर कर पाएगा, ठीक है, या चालीस टी बी, जितना भी आपने लिया हो व्हाटएवर। तो हम Tapelibrary क्या करते हैं, Tapelibrary में कॉन्फिडेंशियल बेका सॉरी कॉन्फिडेंशियल डेटा को रखते हैं। कॉन्फिडेंशियल डेटा आपने अगर देखा होगा कि बहुत सारी कंपनियों में, या आप अगर वीडियो देख अगर आप इस वीडियो तक आए हैं तो I hope कि आपके यहाँ Tapelibrary लगी होगी। तो कंसर्न यही है कि हम एक पर्टिकुलर डेटा को किसी पर्टिकुलर टेप में रख देते हैं कि हमारा जैसे फुल बैकअप चला संडे को, तो हमने सात दिन का जो हमारा इंक्रीमेंटल था उसने हमारा संडे को फुल बैकअप लिया और उसने एक टेप में अपना सारा बैकअप रख दिया और उस संडे को जैसे ही बैकअप हो गया हमने इसकी मैगजीन निकाली, वो टेप निकाल के रख ली। उसमें क्या होता है, ये हमारा डेटा सेफ रहता है कि अगर हमारा इन केस का भी इंफ्रा डाउन होता है या कुछ होता है तो हमारा डेटा सेव रखा हुआ है। एक अपनी टेप एक कैसेट की तरह होती है, जैसे पहले कैसेट आती थी, डैग वैग आते थे ना, उसमें कैसेट रील लगती थी, ऐसी टेप होता है, ठीक है। उसमें हम अपने डेटा को सेव करके रखते हैं और सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए। तो हम ये Tapelibrary Dell की आती है एम एल थ्री, बेसिकली सारी टेप जितनी भी आती हैं वो आई वी एम मैन्युफैक्चर करता है, फिर उसके बाद कंपनी परचेस करती हैं और वहाँ पे अपना लोगो लगाती हैं, जैसे Dell ने किया। तो Dell में पहले आती थी एम एल वन थाउजेंड जो टू you की लाइब्रेरी थी, ये एम एल थ्री है, ये थ्री you की लाइब्रेरी है। इसमें तीन आ, इसमें तीन ड्राइव लगी होती हैं बैकएंड में, आगे चलेंगे तो दिखाएंगे। ये इसका फ्रंट पैनल है, थोड़ा सा इसको एक सेकंड पेन ले लेते हैं, ठीक है। ये इसकी डिस्प्ले है, ठीक है, और ये इसकी ओके बटन है, जैसे हम प्रेस ओके करते हैं या एंटर करते हैं तो ये हमारी ओके की बटन हो गई, और ये हमारी कैंसिल की बटन है, ये अप अप एरो है, ये डाउन एरो है, ये राइट एरो है, ये लेफ्ट एरो, ठीक है। यहाँ पे देख रहे होंगे ये पावर बटन है, इसको पावर ऑन करने के लिए। और ये जो आपको बटन दिख रही है ये मैगजीन को निकालने के लिए बटन है। मैगजीन क्या है, हमारे लाइब्रेरी मैगजीन होती है, जैसे ये है ना, ये ये पार्ट जो आपको दिख रहा है ये वाला, ये मैगजीन पार्ट है, ये इसमें हैंडल लगा होता है ये लंबा सा, ठीक है। तो आप इसको थोड़ी देर प्रेस करके रखोगे तो ये मैगजीन ऑटोमेटिक बाहर आ जाएगी, फिर आप इसके हैंडल को पकड़ के बाहर साइड को खींच सकते हो। सेम इस साइड भी है। अगर ये आपको फिजिकल आप डेटा सेंटर में नहीं है तो हम इसके कंसोल के थ्रू मैगजीन को बाहर कर सकते हैं, ठीक है। ये इसका यू एस बी पोर्ट है। कभी अगर firmware हमें अपडेट करना पड़ा और ये इसमें I D configure नहीं है तो हम डायरेक्ट पेन ड्राइव लगा के भी firmware अपडेट कर सकते हैं। तो आप समझ गए होंगे कि Tapelibrary क्यों यूज करते हैं। और ये इसका फ्रंट पैनल आपने देख लिया है कि कैसे फ्रंट पैनल होता है। हम इसमें सब देखने वाले हैं कि कैसे इनिशियल कॉन्फ़िगरेशन करेंगे, बैकअप कैसे लेंगे, और इसका पासवर्ड अगर हम भूल गए हैं तो पासवर्ड कैसे रीसेट करेंगे, और इसमें firmware कैसे अपडेट करेंगे, आगे सब देखने वाले हैं। तो हो सकता है थोड़ी सी वीडियो लेंथी हो, बट क्या करें, बनाना तो है ही। तो इसको करते हैं नेक्स्ट। ओके, ये वही जो हमने पिक्चर लगाई थी वही सेम पिक्चर है फ्रंट। ये है बैक पैनल इसका, ठीक है। ये पावर, इसमें सिंगल पावर, जैसे सर्वर में दो पावर कॉर्ड लगती है, इसमें सिंगल पावर कॉर्ड लगती है, ठीक है। इसमें हमारी लाइब्रेरी अभी एक ही है, ड्राइव है, इसको ड्राइव बोलते हैं, ठीक है। इस ड्राइव को अगर यहाँ पे तीन ड्राइव लगा सकते हैं, देखो आपको तीन स्लॉट दिख रहे होंगे, एक दो और ये तीसरे में लगी हुई है। तो अब अगर हमें ड्राइव इन फ्यूचर ख़राब हो जाती है तो निकालने के लिए क्या करना है, ये पहले दो स्क्रू निकालने हैं, ठीक है। ये दो स्क्रू निकाल के और ये जो हैंडल लगा है इसको पुश करना है बाहर की साइड को, तो ये ड्राइव बाहर आ जाएगी। अच्छा, एम एल थ्री हम क्यों लेते हैं, एम एल वन थाउजेंड क्यों नहीं लेते? एम एल वन थाउजेंड क्या था, केवल वो टू you की टू you का लाइब्रेरी थी और उसमें हम एक्सपेंशन नहीं लगा सकते थे। एक्सपेंशन मतलब जैसे हम Storage में एक्सपेंशन लगाते थे हम, जैसे डैश बोलते हैं जिसको डैश Storage बोलते हैं, ऐसे ही इसमें भी हम एक्सपेंशन लगा सकते हैं कि इसकी कैपेसिटी है कि अस्सी ड्राइव इसके अंदर, सॉरी अस्सी टेप इसके अंदर आ जाएंगी। अगर हम एक्सपेंशन लगा देंगे तो अस्सी टेप और बढ़ जाएंगी, एक सौ साठ टेप आ सकती हैं। तो एक्सपेंशन लगाने के लिए होता क्या, हमें ये वाला कवर हटा देना होता है, ये जो ऊपर का कवर है, ठीक है। ये कवर हटा के इसके ऊपर एक्सपेंशन रख देते हैं और एक्सपेंशन के ऊपर ये कवर लगाते हैं, ठीक है। तो उसके लिए एक्सपेंशन लगाने के लिए करना क्या पड़ता है, ये इसका हैंडल है, इसको पहले ऑन करना पड़ता है। ये जैसा दिख रहा है ना, इसको लीवर को नीचे दबाना है, तो लीवर नीचे दब जाएगा तो ये जो दिख रहा है ना, ये इस साइड चला जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा, तब एक्सपेंशन आप लगा पाएंगे, ठीक है।
और इसमें एक पीछे भी एक यू एस बी का पोर्ट दिया हुआ, वही सेम firmware के लिए। ये एक आ, अपनी डिस्प्ले आती है, इसका नाम मुझे याद नहीं आ रहा, ये उसकी डिस्प्ले पोर्ट है डिस्प्ले लगाने के लिए। और इसमें दो मैनेजमेंट के पोर्ट दिए हुए हैं, R J forty five one और R J forty five two, ठीक है। और ये ये भी दोनों डिस्प्ले पोर्ट है। अब इसको हम सर्वर से कनेक्ट कर, इसको हम फाइबर से कनेक्ट करते हैं। ये आपको ये दिख रहा है ना, ये फाइबर केबल हम यहाँ पे लगाएंगे, एच बी यहाँ पे फाइबर लगाएंगे और अपने सर्वर पे एच बी ए कार्ड पे फाइबर डायरेक्ट कनेक्ट करें, या जैसा भी आपका इंफ्रा हो, अगर सेंस स्विच लगा रखा है तो वैसा कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे ये फाइबर से कनेक्ट होता है। तो आप जितनी भी ड्राइव हैं, एक ड्राइव के दो आपको डिस्क डिस्क दिखेगा, मतलब ड्राइव दिखेगी, एक ड्राइव के दो पोर्ट दिखेंगे। आप जब आगे अभी हम चलेंगे तो देखेंगे डिस्क मैनेजमेंट में, तो इसके दो पोर्ट दिखेंगे, ठीक है। तो <clears throat> जैसे ही हमने इसमें पावर लगाया, ठीक है, इसमें कोई डिफ़ॉल्ट I P आता नहीं है, पहले आप जान लो, I P आपको खुद डालना पड़ेगा। तो हमने पावर लगा दिया और यहाँ पे M G M T management cable लगा दी I D rack की, ठीक है। और इसको पावर ऑन कर दिया। पावर ऑन की बटन मैंने आपको बताई थी, ये वाली पावर ऑन की बटन दबाई। जैसी पावर ऑन करेंगे तो ये इस वाली डिस्प्ले पे आ, इस वाली डिस्प्ले पे आ जाएगा। इसमें लगा है press enter to continue, okay. तो हम एंटर मतलब वो हमारी ओके वाली बटन है, ये वाली बटन, ये हम एंटर ओके दबाएंगे, ओके। प्रेस एंटर पे करेंगे, नेक्स्ट करेंगे तो ये हमको दिखाएगा कि इसका होस्ट नेम क्या, होस्ट नेम बेसिकली इसमें जो भी डला होगा होस्ट नेम दिखाएगा, स्लॉट दिखाएगा कितने, थर्टी टू, ड्राइव कितनी लगी है, एक ड्राइव जो भी अभी आपने देखी थी, ये एक ड्राइव लगी है सिंगल, ठीक है। स्टेटस अभी कुछ नहीं दिखा रहा। तो अभी और अभी क्या है, आपने जस्ट ओपन किया तो इसको प्रेस एंटर एंटर एक बार और दबाएंगे तो यहाँ पे आपको ये ऑप्शन देखने को मिलेगा, home configuration, initial system setup, date time, network setting, user account and reset, केवल चार चीज़ें बस, ठीक है। अभी हम क्या कर रहे हैं, अकाउंट यूजर अकाउंट है तो हम इसको आगे करेंगे नेक्स्ट। तो यहाँ पे क्या है, चेंज पिन। बेसिकली ये जब ओपन होता है ना तो ये पिन मांगता है और इसका बाय डिफ़ॉल्ट पिन होता है zero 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 four time zero. और इसका जो reset by default user name और पासवर्ड होता है, यूजर नेम होता है एडमिनिस्ट्रेटर, पासवर्ड होता है A D M double zero one, ये इसका by default user name and password होता है, ठीक है। तो ये जब भी अगर आप फ्रंट से लॉगिन करोगे तो यहाँ पे इसे पिन डाल के ओपन करना पड़ेगा, और अगर आप इसके कंसोल से लॉगिन करोगे तो आपको एडमिनिस्ट्रेटर और एडमिनिस्ट्रेटर का पासवर्ड डालना पड़ेगा, ठीक है।
ये देखो जैसे ही हम एंटर करेंगे तो ये बाई डिफ़ॉल्ट आता है जीरो जीरो जीरो। हम इसमें अपना चेंज कर सकते हैं अप और डाउन एरो की से, कोई भी जो भी हमें चेंज करना हो। और एक्सेस रिकवरी क्या होती है, जब हम पासवर्ड अगर भूल जाते हैं तो हम एक्सेस रिकवरी पे क्लिक करेंगे और इसको रीसेट पासवर्ड करेंगे। तो इसमें देखो एक कोट लिख के आ रहा है कि reset the password for the administrator account, this temporary password will be valid for two hour. ये दो घंटे के लिए पासवर्ड आता है और ये टेम्परेरी पासवर्ड देता है, कोई भी पासवर्ड देगा ये अपने मन से। ओके, तो इसने ये जैसे पासवर्ड दे दिया two C four C nine five one. अब हम इसको चेंज कर लेंगे एडमिन पैनल पे जाके। ठीक है, अब हम चलते हैं वीडियो साइड। मैंने वीडियो पहले ही रिकॉर्ड करके रखा है आपके लिए, क्योंकि इसका सेटअप बहुत पहले हो गया था, तो अब ऐसा तो पॉसिबल था नहीं कि आपको दिखा सकूं, तो उस टाइम पे हमने रिकॉर्ड करके रखा था, तो वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो चलते हैं अपने वीडियो साइड और देखते हैं इसका इनिशियल कॉन्फ़िगरेशन कैसे होती है और इसका कंसोल हम कैसे लेते हैं और कैसे हम इसका firmware अपडेट करते हैं। ओके, हम अपने लैब में आ गए हैं, मीन्स अपने हम वीडियो पे आ गए हैं। ठीक है, तो इसमें जैसे ही हमने ओके किया था तो हमने आपको बताया था कि इसमें इतनी सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी, operation, configuration, maintenance, setup and log in out. तो पहले हम क्या करेंगे, पहले चलेंगे ऑपरेशन में। ओके, ऑपरेशन पे क्लिक करेंगे तो इसमें ये लिख के आ रहा है move cartridge from device to home slot. ठीक है, डिवाइस मतलब ये जो हमारी जो हमने अभी देखी थी बैकएंड में सिंगल डिवाइस लगी है, उसमें क्या करता है टेप डिवाइस में लग जाती है क्योंकि डेटा को रीड करने के लिए। और होम सॉकेट क्या होता है, ये अगल बगल जो दोनों साइड मैगजीन लगी है इसके होम सॉकेट होते हैं। तो वो ये कह रहा है कि आप कॉटेज को मूव कर दो ड्राइव से, वो ड्राइव उठा के अपने होम स्लॉट पे रख देगी। इसको हम ओके कर देंगे तो ये वो काम करना स्टार्ट कर देगी। ठीक है, थोड़ा सा नेक्स्ट करते हैं, इसको हम कैंसिल कर देंगे। अब आते हैं कॉन्फ़िगरेशन पे। ठीक है, सारा काम यहीं पे होना है आपको कॉन्फ़िगरेशन पे, और कुछ नहीं है। कॉन्फ़िगरेशन में हम पहले चलेंगे इनिशियल सेटअप पे। इनिशियल सेटअप पे चलने के लिए हमें इसकी एरो की जो ओके वाली बटन है वो दबानी है। ठीक है, लास्ट टाइम आपको बताया था अभी थोड़ी देर पहले स्लाइड में। तो जैसे ही हम नेक्स्ट करेंगे इसमें तीन चीज़ें आ रही हैं, network configuration, I P V four, यहाँ पे हम अपना एम जी एम मैनेजमेंट वो सॉरी I P और सबनेट डालेंगे, set date and time and operation panel pin जो हम वो जीरो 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 देखने वाले थी। ठीक है, तो हम नेक्स्ट करके ये कर लेंगे। ये सारी चीज़ें इनिशियल कॉन्फ़िगरेशन में आएंगी, तो हम इसको बैक कर लेते हैं, मतलब ये चीज़ें आपको फिल करनी है। ये फिल करने के बाद ही हम एम जी एम टी का वो कर पाएंगे। ठीक है, अब जैसे इनिशियल सेटअप पे ये सारी चीज़ें आ गई, आप तो या तो इनिशियल सेटअप कर लो, या पर्टिकुलर जाके डेट एंड टाइम डाल लो, या पर्टिकुलर जाके नेटवर्क सेटिंग चले जाओ, या यूजर अकाउंट पे जाके वो हमने जो लास्ट स्लाइड में देखा कि पेन और रिकवर चेंज कर सकते हैं। ठीक है, इसको कैंसिल कर देते हैं, फिर से हम होम स्क्रीन पे आ जाएंगे।
एक सेकेंड, यूजर अकाउंट देख लेते हैं एक बार। चेंज पिन, ये देखो यहाँ पे आ रहा है ना चेंज पिन और एक्सेस रिकवरी। अभी यहाँ से क्लोज कर देते हैं, एक बार और क्लोज करते हैं। बस यहाँ लॉगआउट का ऑप्शन आ रहा है, क्लोज करेंगे तो हम अपने Networker सर्वर पे आ गए, क्योंकि ये हमने नेटवर्क से Networker से कनेक्ट किए हुए हैं, तो हम Networker सर्वर पे आ गए। तो अभी हम पहले क्या करेंगे, इसके डिस्क मैनेजमेंट में चलते हैं। डिस्क मैनेजमेंट मतलब sorry sorry disk management device management में, जहाँ पे हमें सारे ड्राइवर्स दिखाता है। ठीक है, तो हम इसको कर लेते हैं विंडो are या रन पे जाके आप comp M G M T dot M S C डालोगे और ओके करोगे तो वहीं पे आपको ले जाएगा ये। ठीक है, यहाँ पे आएंगे डिवाइस मैनेजर पे, ये कह रहा है कि you are log in on a standard user, you can view device setting in device manager but you must log in to administrator. अगर आपको कुछ चेंज करने हैं तो एडमिनिस्ट्रेटर से चेंज करना है। ये को हमारा एक अलग से यूजर है, हमने उस यूजर से लॉग इन किया, उसको एडमिन की परमिशन नहीं है, इसलिए ये पॉपअप दे रहा है। इसको कैंसिल करते हैं। ठीक है, टेप ड्राइव ये नीचे दिख रहा है ना आपको, ये देखो मैंने बोला था ना कि ये जो लाइब्रेरी है वो सब आई बी एम बनाते हैं। तो अगर आप यहाँ पे देखोगे ना तो आपको आई बी एम की डिटेल आएगी। तो हमारे यहाँ पे कितने दो ड्राइव दिख रहे हैं, मतलब ड्राइव वहाँ पे सिंगल लगा है, उसमें हमारे जो फाइबर केबल लगेगी उसकी वजह से यहाँ पे दो ड्राइव शो हो रहे हैं। ठीक है, ये मतलब अगर यहाँ पे आ गया तो आपकी डिवाइस कॉन्फ़िगरेशन होगी, मतलब कनेक्टिविटी एकदम कंप्लीटेड है, अगर यहाँ पे आपको दोनों दिख रही है। अब इसको हम कर देते हैं कैंसिल और हम अपने ब्राउजर को ओपन कर देंगे। हमने मैं एम जी एम टी में I P डाल रखा था, तो हम इसको ओपन करते हैं और I P डालते हैं ten dot ten dot zero dot forty four है I think, forty, हाँ forty four. Okay, user name हमें हम एडमिन यूजर डालेंगे क्योंकि हमने इसका चेंज कर रखा था, वो हम आपको दिखा देंगे कि एडमिनिस्ट्रेटर का क्या है। ठीक है, मैंने अपना एक अलग सेपरेट यूजर बना रखा था, एडमिन करके लॉगिन कर लेते हैं इसको एक बार। वो एडमिन का ए कैपिटल है, एक सेकेंड, ए को हम कैपिटल कर लेंगे और लॉगिन कर लेंगे। वो वाला हमने रिकॉर्ड किया होता पीछे वाला सेक्शन, ये हम लाइव भी चला रहे हैं इसको। ठीक है, तो हम आ गए इसके अपने डैशबोर्ड पे। एक्शन पे जाओगे तो ये सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी, लेकिन ये हम आपको बाद में दिखाएंगे। इसको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करते हैं। ये देखो यहाँ पे दिखा रहा है आपको स्लॉट अस्सी स्लॉट है, ठीक है, और हमने सत्तर टेप लगा रखी है इसमें, और बाकी का हमने दस में अभी खाली छोड़ रखा है। ठीक है, दिख रहा होगा आपको नीचे, ये देखो सेवेंटी एंड एट्टी।
अब हम इसका आपको एक एक फंक्शन दिखाने वाले हैं कि क्या क्या फंक्शन होते हैं, कैसे हम आ, अब डैशबोर्ड पे, तो हम डैशबोर्ड पे ही आएंगे। अब इस पे चलेंगे मॉडल एंड मैगजीन पे, इस पे वन सेकंड, ठीक है। दो मॉडल आपको दिख रहे होंगे यहाँ पे, model one base and model two, ठीक है। इसमें आपको सारी डिटेल आएगी कि ये आप लोअर पावर सप्लाई क्या है और upper lower power supply, upper power supply, ये सारी चीज़ें, ठीक है। और ये आ गया लॉजिकल लाइब्रेरी नंबर पे, जिसमें आपको सीरियल नंबर देखने को मिल जाएगा और डिवाइस ड्राइव देखने को मिल जाएंगी। और इवेंट्स में हम इवेंट्स लॉग देख लेंगे कि हमारे क्या इवेंट्स लॉग चल रहे हैं। और यहाँ पे एरर एंड वार्निंग वाले दिख रहे हैं, हम इसके एरो पे क्लिक करेंगे तो जितने भी इवेंट्स रिलेटेड आएंगे तो हम सारे अगर शो ऑल करेंगे तो सारे हमको इवेंट दिख जाएंगे। आप अपना पर्टिकुलर देख सकते हैं इवेंट्स लॉग। यहाँ से हम एक्सपोर्ट नहीं कर पाएंगे डेटा को, ठीक है। एक्सपोर्ट करने के लिए हम आपको अभी बताएंगे कैसे करना, वो एक्शन में जाके करना पड़ेगा, ठीक है। ये इवेंट हो गया। अभी हम चलते हैं ड्राइव पे, ड्राइव एंड पोर्ट। तो हमें दो ड्राइव दिख रही हैं, एस एस एन और एस एन सिक्सटी फाइव। हमने जो वो पिक्चर देखी है वो पिक्चर सिंगल ड्राइव की है, बट यहाँ पे दो ड्राइव लगी हुई हैं, तो यहाँ पे दो सीरियल नंबर आपको दिख रहे हैं। स्लॉट में आपको देख रहे होंगे बारकोड। बारकोड क्या होता है, जब हम किसी आ, उस पर सॉरी टेप पे हम बारकोडिंग करते हैं ना, जब हम Tapelibrary Tapelibrary खरीदते हैं तो उसके साथ बारकोड भी फ्री आता है, क्योंकि हमारा जो रीड करता है टेप को वो बारकोड के थ्रू, उसको थोड़ी पता है कि आपने कौन सा टेप लगाया। बारकोड लगाते हैं हम टेप पे, टेप पे बारकोड लगाएंगे, फिर ड्राइव हमारी स्कैन करेगी उस पर्टिकुलर बारकोड को, इसलिए यहाँ पे बारकोड, ये सारे बारकोड आपको अलग अलग दिख रहे होंगे। देखो स्लॉट कौन से स्लॉट में कौन सा बारकोड लगा है वो भी सारा दिख रहा है, स्लॉट का लोकेशन, ठीक है। ये सारी चीज़ें यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगी। ये आप देख रहे हो, देखो स्लॉट टू, मैगजीन टू, ये सब चीज़ें देखने को यहाँ पे मिल जाएंगी। हम एक्सेस यूज लोकल यूजर में चलेंगे, यूजर वाले पार्टीशन में आ गए तो हमने देखो ये यूजर बना रखा है एडमिन का, जो हमने अभी कनेक्ट किया था, और रोल हमने इसको एडमिनिस्ट्रेटर दे रखा है। एडमिनिस्ट्रेटर हमने पहले से डिस्कनेक्ट कर रखा है, हम उससे कनेक्ट नहीं है। तो हम ऐड यूजर पे करेंगे तो यहाँ पे आपको यूजर बना सकते हो, उसको रोल कौन सा देता है, मॉनिटर को दोगे तो वो कोई चेंज नहीं कर पाएगा, केवल मॉनिटर कर पाएगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें। पासवर्ड पॉलिसी में क्या है, इसको हम ओपन कर लेते हैं। पासवर्ड पॉलिसी में ये है कि हमें पासवर्ड रखना क्या है, न्यूमेरिकल कितने होने चाहिए, स्पेशल कैरेक्टर होने चाहिए या नहीं होने चाहिए, ये सब चीज़ें पासवर्ड पॉलिसी में आती हैं। एलडैप ऑथेंटिकेशन मतलब ए डी से ऑथेंटिकेट कैसे करेंगे, कि जैसे कोई ए डी पे यूजर बना है, अब अब हर किसी को हमें एडमिन का एक्सेस नहीं देना, तो ये ए डी वाले यूजर हमको अगर लॉगिन करना है तो डायरेक्ट लॉगिन कर सकते हैं, ठीक है। अब सेटिंग पे आएंगे आएंगे तो डेट एंड टाइम हो गया, एक सेकंड, यहाँ पे डेट एंड टाइम सेलेक्ट कर लेंगे अपना जोन जो भी आपका है, ठीक है। नेटवर्क पे आएंगे तो ये ईथरनेट आ गया। देखो हमारा ये I P डला है ना, हम इससे लॉगिन कर रहे हैं दस दस जीरो फोर्टी फोर पे, ये हमारे ईथरनेट का I P डला हुआ है, ठीक है। ये हमारा सबनेट हो गया, ये गेटवे हो गया, डी एन एस हमने डाला नहीं है, आप डाल सकते हैं। ये मैक की डिटेल है कि मैं इसका मैक एड्रेस क्या है, और ये लिंक स्पीड है, ठीक है। नोटिफिकेशन में email, S M T P, S N M P, अगर जैसे कोई एरर आता है तो आपके मेल पे वो यहाँ से एरर ट्रिगर हो और आपके मेल पे आ जाए, तो वो सारी चीज़ें हैं, ठीक है। सिक्योरिटी में encryption and G U I, graphic का कैसे ग्राफिक पे हम चल रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें आपको दिखा रहा। अब हम चलते हैं, एक सेकंड, ये तो हम पहले वाले टैब पे आ गए, हम हम चलते हैं एक्शन पे, वन सेकंड, ठीक है। यहाँ पे इन्वेंट्री लाइब्रेरी पे क्लिक करेंगे। देखो जब हम किसी टेप को लगाते हैं ना और वो अगर शो नहीं करती तो यहाँ पे हम इन्वेंट्री लाइब्रेरी पे क्लिक करके यस कर देंगे, तो ये कम से कम बीस से पच्चीस मिनट लेता है इसको इन्वेंट्री करने के लिए, ठीक है। अपडेट firmware पे क्या करेंगे, जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे तो डायल की साइड से जाके पहले तो हम इसके सीरियल नंबर से firmware को अपडेट कर लें, डाउनलोड कर लेंगे और यहाँ से फाइल को चूज़ करेंगे। अभी ये लेटेस्ट ये अभी चल रहा है करंटली, जो भी लेटेस्ट आएगा हम चूज़ फाइल पे क्लिक करेंगे, जैसे यहाँ पे हमने किया। अब ये तो I S O है, ऐसी firmware रखा होगा, ओके कर देंगे। ये बीस से पच्चीस मिनट लेगा और रीबूट लेगा एक बार, ठीक है। यहाँ से हम लॉग्स को एक्सपोर्ट करेंगे। जैसे अभी लाइब्रेरी का कुछ हार्डवेयर ख़राब हो गया तो कोई लॉग्स मांगेगा तो हम इस पर एक्सपोर्ट लॉग्स पे क्लिक करेंगे और ये कम से कम बीस मिनट आपका लेगा। उसके बाद ये बीस मिनट लेने के बाद फिर ये डाउनलोड करके दिखाएगा, ठीक है। तो मैंने इसमें बीस मिनट लेगा या दस मिनट, जैसे भी लॉग का साइज होगा, साइज के ऊपर डिपेंड करता है। अब मान लो आपने आज ही कॉन्फ़िगर किया हुआ है तो आज ही लगाई हुई है तो उसमें कितने ही लॉग बने होंगे, ठीक है। अभी काफ़ी टाइम से अगर चल रही है तो मल्टीपल्स लॉग बने होंगे, तो उसमें वो अपने हिसाब से टाइम लेगा। तो ये जैसे ही हो जाएगा ना रेडी, इसमें ओके वोके का कुछ ऑप्शन नहीं आएगा, सीधा डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में आपको देखेगा एक फाइल, जिप फाइल डाउनलोड हो गई होगी। थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। ये देखो ऑटोमेटिक सेव हो गई स्विच लॉक करके, टी एल और ये हमारा नंबर आ गया, ठीक है। ये हमने लॉग कैसे एक्सपोर्ट करने हैं और firmware कैसे अपडेट करने हैं ये देख लिया, ठीक है। रीसेट लाइब्रेरी रीस्टार्ट कैसे करनी है वो है। टर्न आइडेंटिफाई लाइट होती है ना, जो लाइट वो जो फ्रंट लाइट जल रही है उसको ऑन करना है ऑफ करना है, ये सारी चीज़ें इसमें कर सकते हैं। टेस्ट में हम डेमो मोड और slot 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 to slot, हम कैसे मतलब स्लॉट टू स्लॉट मतलब इसके लेफ्ट हैंड साइड मैगजीन में टेप रखी है उसको उठा के राइट में कैसे ले जाना है, तो वो उस करने के लिए हम वो करते हैं। और लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन में आपको सारा चीज़ें मतलब सीरियल नंबर मिल जाएगा, firmware मिल जाएगा, रोबोटिक हार्डवेयर मिल जाएगा, Barcode reader, host name, W W N number अगर आपको ब्रॉकेट स्विच के थ्रू जाना है। तो आ, आज के video में यही था कि how to deploy Tapelibrary. Okay, तो thank you for watching my this video. Okay, मिलते हैं नेक्स्ट video में, और please keep support on my this YouTube channel. Thank you again for watching this video. Thank you so much.